वेब दुनिया के बॉलिवूर्ड सेक्शन में आप सभी का स्वागत है और इस बार हम बात करेंगे अनुराख कश्चप के फिल्म अगली की अनुराख कश्चप डार्क और सेंसेटिव फिल्म लिदेशिप के रूप में जाने जाते हैं अगली भी उसी केक कड़ी है फिल्म में इंसान के अंदर चुपी बुराईयों को दर्शाय गया है जो से विलन मनाती है फिल्म की कहानी एक स्ट्रगलिंग एक्टर और उसकी अगवा हुई बेटी के आसपास गुनती है अगवा बेटी की खोच ही पुरी फिल्म में चलती रहती है लड़की के पिता के किरदार में है राहूल भट और मा का रोल निभाया है तेजसवीनी कोधापूरी ने केस को सुलजाने वाले कुलिस अफसर बने है रौनित रॉय फिल्म की शिरुवात एक सस्पेंस फिल्म की तरह होती है लेकिन फिर कहानी अलगलग किरदारों पर केंदरित होती जाती है ये खाले इस अनुराप कश्चप का सिनेमा है जहां सारे किरदार असली लगते है हलाकि दूसरे भाग में फिल्म कई जर्ये बोजिल हो जाती है अगर अभी नहीं की बात की जाए तो मुख्य कलागारों ने अपने अपने किरदार के साथ म्याय किया है और निर्देशन की बात की जाए तो अनुराप का निर्देशन बहतरीन है ये फिल्म शायर मास को पसंद ना है फिल्म में न गाने है और नहीं कॉई बड़ा बॉलिवूड स्टार मनोरंजन की फिल्म में कमी दिखाई दिती है अनुराग जिस तरह से काहनी को परदे पर कहना चाते थे वो शायद दर्शरक समझ न पाए मनोरंजन की चाहत रखने वाले दर्शरक इस फिल्म को देखने न जाये यह उनके लिए जोखिमबरा हो सकता है आमेटबन के फिल्म पिके ने कमाई का नया रिकॉर्ड बनाय है पिके ने रिलीज के पहले हफते में ही 182 करोड रुपे का कलेक्शन किया जो बॉक्स ओफिस पर नया रिकॉर्ड है जबकि सोशल मेडिया पर इस फिल्म का बहिशकार करने की मुहीम भी चल रहे है कई लोगों ने इस फिल्म पर हिंदू विरोधी होने का आरोप लगाया है तो कुछ लोगों ने आमिर खान और निर्देशक राजकुमार हिरानी के खिलाफ केस भी दर्श कड़ाया है बावजुद इसके पिके की कमाई पर कोई असर नहीं पड़ रहा यूँ तो लोग सनी लियोन पर फिदा नजर आते हैं पर इन दिनों सनी फिदा है अनिल कपूर पर पिछले दिनों सनी ने सदा बार अनिल कपूर को जन दिन की बदाई दी थी और हाल भी में अनिल कपूर सनी के फिल्म वन नाइट स्टेंग के शूटिंग में सेट पर पॉट अनिल कपूर को वहाँ देखकर सनी बहुत खुश हुई थी और उनके गले लग गई इसके बाद सनी और अनिल कपूर ने फोटो शेशन भी कराया